हालो गाई स्वागत आपका फिर से एक नई वीडियो में तो हम खेल लें अपना गेम तो हमारा गेम है आज ट्रेप का आई हने अपने टास्क को पहुंचाना है वहां पे तो हम कर रहे हैं बैक अभी देख सकते हैं बैक करके वहां पर जो ग्रीन एरो दिख रहे हैं वहा ले जाना है मैं तो अभी वैक हुआ नहीं मारा अच्छे से तो हम फिर से थोड़ा सा स्टेरिंग हुआ आगे सीधा कर लेते हैं गारी को मौने रहे हैं अब सीधी आगया पीछे बैग आ रहे हैं बैक कर रहे हम थोड़ा सा सीधा और करेंगे यह लग गया हमारा टास्क तो आप हम चलते हैं आगे तीरे से अपने ट्रक को निकालते हैं तो बढ़ते हैं आगे यहां से तो अब हम यहां से मुड़ते हैं लेप्ट साइड तो रास्ता थोड़ा सा घराब भी दिख रहे हैं इदर चल रहे हम लेप्ट साइड में रास्ता थोड़ा सा खराब भी दिख रहे हैं इसमें और ट्रक हमारा बहुत ही लोडिंग वाला है तो हम दीरे दीरे से अपने ट्रक को निकालेंगे यहां से आइड्र मारा हम से जा रहे हैं रास्ता बहुत कराब है और मोड भी है तो हम अच्छे से मोडना पड़े गां में ढुआ दीरे से स्लोली स्लोली मोड़ना पड़ेगा मैं तो मोड़े हैं अपने ट्रक को दीरे से क्योंकि मोड भी बहुत है यहां पर अभी हमारा ट्रक नहीं मोड़ पा रहे है क्योंकि ट्रक में लोड भी है तो देख सकते हैं आप दीरे से मोड रहे हैं हाँ मोड़ गया तो दीदे दीदे से चलेगा हमारा ट्रग तो गाइज हमारा आज का टास्क है कि हमें गाड़ी को उसकी जगह पहुचाना है और इस में आपको देखने को मिलें के आगे को लग लग एडवेंचर तो देख सकते हैं मौसम भी यहां बहुत खराब चलना है बरफ बढ़ दिया है तो चलाई है आपने कभी बरफ में गाड़ी अगर चलाई हो तो कमेंट करना और वीडियो को पूरी देखना कि हम कैसे अपने टाक्स को पहुंचाते हैं उसकी जगह देख सकते हैं तो हम लेफ्ट में जाएंगे अभी दीरे-दीरे से देख सकते हैं बढ़ गिर दिया इदर तो हमें इसकी इसको इसकी जगह पहुंचाना है अच्छे से तra तिरे-दीरे से इसमें बहुत सारे फंक्षन ने है इसमें फंक्षन यह भी है जो आपको ग्रेइन दीक रहा है त तो हम जा रहे हैं भी सीधा तो मौसम भी थोड़े साव लग रहा है बर अब अब तो नहीं गिर लिया है वह अब आप जाएंगे हम यहां से लेप्ट में दीदे दीदे से मोढ़ेंगे अपनी गाड़ी को रोड भी पत लिया है यहां पर थोड़ी सी तो हम आराम आराम से सीधी जा रहे हैं हम अपनी साइड में चल रहे हैं तो जा रहे हैं हम आगे आगे तो देख सकते हैं यहां पर पुलिस भी खड़ी है साइड अक्सिडेंट हो रहा है यहां और एक एंब्लेंस भी हैं तो हमें अपनी साइड जाना है हम अपनी साइड को ही चलते रहेंगे क् कि देख सकते थे देखा आपने की पीछे एक्सिडेंट हुआ था एक तो हम अपने साइड ही चलेंगे इसमें कहीं हमसे भी ना हो जाए और हमारा चाला ना कर जाए तो आगे देख सकते हैं आप इसमें हमें टोल पड़ेगा जो आगे ग्रीन दिख रहा है आपको तो टोल हमा परड़ा है तो हमारा गेट कुल चुक है तो हम सीधे जा रहे हैं यहां से आगे टोल हर जीगा पड़ता है आपको बता ही होगा हम यहां से सीधे जा रहे हैं सीधे चलते हैं यहां से तो स्पीड देख सकते हैं हमारी स्पीड अभी हंड्रेट कर दी हमने तो हमें रेस देन तो जा रहे हैं सीधे-सीधे सीधे जाएंगे हम speed 100 है हमारी अभी 80 हो गई, 80 हो गई हमने speed बस अने steering कुभाएंगे अपने देख सकते हैं गाड़ी भी हमसे आगे चले गई तो आगे से हमें एक gate और मिल गया तो ये toll gate तो नहीं लग रहा जैसे हम सीधे निकलेंगे ये toll gate नहीं था क्योंकि हमारे इसमें पैसे नहीं करते जैसे हमारे पीछे करते थे पैसे तो ये normal gate था है तो आप हम सीधे जाएंगे याँ से देख सकते आप तो मौसम यहां बहुत अच्छा हो गया देख सकते हैं दूप आ गई और हमें जाना है भी यहां से राइट साइड में तो आप चलते हैं यहां से राइट साइड तो वो जा रहे हैं सीधे सीधे अभी हम यहां से अब सीधे नहीं जा सकते हैं क्योंकि हमारा पहले चालान कटा था तो मैं यहां से पीछे की राश्ते जाऊंगे यह तो पीछे से निकाल रहे हैं गाड़ी देख सकते हैं yoga पुलिस कड़िया आगे चालान हो सकता था लेकिन हमारा चालान हुआ नहीं सीधे निकाल रही गाड़ी पीछे से मैं पिसले बार चालान कटा था तो इस बार मैंने कुछ नह नहीं ट्राई किया टो हम आग इसे ना जाके पिछी की एसी के पिछी की जा करनें है चला नहीं कर दा तो आगे भी हम ऐसी गरेंगे कि हमारा चला नहीं तो आ दो जाएंगे न सीद्हे जिए सीद्हें해주 आप यहां से राइट साइड चले जाता है तरह देरे से निकालेंगे अपने ड्रक को कि निकालनेहीं देरे देरे मुरुत पतली दर फिर से यहां से राइट साइड मीजेंगें। बीरे से मोड़ेंगे फिर रख को क्योंकि रोड बहुत पतली है इदर तो मोड ली हमने अब सीधे जाएंगे यांसे यांस हम सीधे जाते हैं तो मौसम थोड़ा इदर फिर से खराब होने लग गया कि इंटिन्यू स्ट्रेइट रोट रोट नो हमारा चैलान कट गया क्योंकि हमने रेयर लाइट क्रोस कर दी इसलिए फ़ार चैलान कट गया पचास उरुपे तो पहले नहीं करता अभी कट गया तो अब हम यांसे जाएंगे लेफ्ट में तो देख सकते हैं दीरे दीरे से हम ट्रक निकाल लें और लेफ्ट में चल लें तो पहुंचने वाले हैं थोड़ी देर में अपनी मंजील में आप क्योंकि ज्यादा नहीं है बस 6 किलो मीटर है तो चलते हैं हम यहां से और बहुत जल्ड पहुंच जाएंगे हैं आप अब हमारे ड्राइवर को भी नीद आने लगी देख सकते हैं क्योंकि रास्ता बहुत लंबा था तो कहीं रैस्ट नहीं किया इसने भी तो अभी हम राइट साइड में जा रहे हैं और उसको नीद आन लगी आग से गाड़ी भी आ रहे देख सकते हैं हमें बचान है इसको कर जाना इस में तो की जगए में अgछे से मानच के नीदाई और एंधिया वि रहन और रही बहुत बतला है इसको बहुत नीदाई लगई देख सकते हैं एयग तो हमहें अच्छे से निकालना होगा तो हम या से हुआरा हो गया तो यहां से निकालते हैं अंदर धार लगाते हैं गाड़ी को गाड़ी की जग सीधी सीधने सकती हैं तो देख सकते हैं आप सीधने जारे ह laying थोड़ सा complete कर दिया देख सकते हैं आप हमने कर दिया complete हमारा टास्क हो गया कम्प्लीट तो गाई इस चैनल पर ने लो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और वीडियो को पूरी देखें मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक कियर